असलामेकुम, वेलकम बैक तो माई चैनल, एक नए रेसिपी के साथ मैं आप सब को वेलकम कहती हूँ, आज मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही मज़ेदार पकोड़ों की रेसिपी, आज कल जिस तरह से रमजान मुबारिक है और हर घर मे ही पकोड़े बनाए जाते हैं, तो अगर आप बहुत ही परफेक्ट और मज़ेदार पकोड़े बनाना चाते हैं तो यह रेसिपी आपके लिए है, रेसिपी को ज़रूर ट्राइ कीदेगा, यह मिले जुले सबजियों के पकोड़े हैं, जो खाने में बहुत ही टेस्टी पकोड़े के लिए है, जितने भी सबीशियां एड़ करेंगे वह बोख़त ही मज़ेदार फ्लेवर देंगी, प्यास आड़ करेंगे, प्यास भी यहाँ पर स्लाइसे में ही कट करेंगे, पालक को आड़ करेंगे, धोली जेगा पहले और उसके बाद एड़ कीजेगा, इसक इसमें एड करेंगे हरी मिट से बारी कट की हुई हैं अगर आप skip करना चाहें तो skip भी कर सकते हैं इसके बाद इसमें एड करेंगे नमक नमक according to your taste है और इसमें एड करेंगे बेसन इस तरह बेसन ज़ला कम एड करेंगे और इसी तरह से dry इंस सबको हमने mix कर लेना है आतों कि हमने एड की हैं वह अपना थोड़ा थोड़ा पानी रिलीस करेंगी और हमें परफेक्ट रेशो पता चल जाएगी कि हमने और कितना बेशन एड करना है उसके बाद मानी एड करेंगे तो देखें यहां पर मैंने इसे पान से साथ मिनर के लिए चोड़ दिया था इन्होंने प पानी एड करना है पानी आपने ज्यादा एड नहीं करना थोड़ा थोड़ा पानी एड करेंगे मिक्सिंग कर लेंगे ताके हमें फर्दर और बेशन एड ना करना पड़े अगर आप पानी एकदम से ज्यादा डालेंगे तो हमें और ज्यादा फिर बेशन डालना यह देखे अच्छी तहां से इसकी मिक्सिंग कर लेंगे और यह हमारा परफेक्ट सा बैटर एड़ी हो चुका है और गरम करने के लिए रखा हुआ है आप जो पोकोड़े डालने हैं वह साथ-साथ मिला कर डालेंगे इस तरह से ताके बहुत अच्छे से लच्छे बन जाएं और बहुत ही क्रिश्पी यह पोकोड़े बनते हैं आप एक दफ़ा जरूर ट्राइ करके दिखेगा इसमें जो बेंगन एड़ किया है और हमने पालक एड़ की है वह बहुत ही क्रिश्पी परन देगी तो जरूर एड़ कीजेका इसके इलावर जो हमने इसमें पोदीने के पते एड़ किये हैं और मेथी जो सुखी एड़ की है उससे भी बहुत जबरदसी खुश्पू आएगी तो आपने पुदीना और सुखी मेथी को जरूर एड़ करना है बहुत ही क्रिस्पी और खुश्पूदार यह पोकोड़े बनेंगे एक दफ़ा से ट्राइज कीजेग इसी तरह से इसको बनाना है लच्चेदार बनाईएगा साथ साथ जोड़ कर मिलाकर इसको आपने रड़ी करना है बहुत ही क्रिस्पी यह पोकोड़े बनते हैं तो इस रमजानू मुबारिक में आप इसी तरह से पोकोड़े बनाएं सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे और काफी देर तक यह क्रिस्पी रहते हैं अगर आपने 2 गंटे पहले भी इस को बनाया है तो जब इफटारी का time होगा तब यह बहुत ही क्रिस्पी रहेंगे आप देख सकते हैं कि कैसे ये क्रिस्पी लग रहे हैं और बहुत ही परफेक्ट कलर आया है और लच्छे दार पकोड़े बनेंगे इसको सर्फ किस्था से करना है ये मैं आगे आगे आपको बताऊंगी किस्था से आपने इसको सर्फ करना है गरम गरम भी आप सर्फ कर सकते है इसको ketchup और राइते के साथ सर्फ कीजेगा, खाने में बहुत अच्छे लगेंगे यहाँ पर इसको हमने जब सर्फ करना है, तो इस तरह से इसके जो लचे हैं, वो हमने थोड़े से बड़े-बड़े करके तोड़ लेने हैं और इस तरह से सर्फ कर देंगे, जिसने जितना पार्ट लेना होगा, वो उतना ले लेगा और खाने वाले को भी बहुत मजा आएगा, आप देख सकते हैं कितने किस भी यह पकोड़े हैं अगर आपको यह recipe अच्छी लगी है, तो kindly मेरे channel को जरूर subscribe कीजेगा, bell icon भी जरूर प्रेस कर दीजेगा और वीडियो को like जरूर कर दीजेगा, thanks for watching, Allah Hafiz कर दो पिरूर दीजेगा ऑकट शे